Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में जैसे कि आप देख पा रहे हैं यूनिट एट, यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं one linear answer type question, ठीक है, यानी कि ऐसे क्वेश्चन जिनका आंसर हमें केवल एक ही लाइन में देना है, ठीक है। तो अब तक हमने सेवन्थ यूनिट तक जो है डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे यूनिट एट की, ठीक है, जिसमें आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, ठीक है। इससे पहले आपके सेवेंटी सिक्स तक जो है डिस्कस कर लिए गए हैं। तो पूछ रहा है कि एलिजारिन किस प्रकार का रंजक है। एलिजारिन क्या है आपका, एक डाई है, लेकिन पूछ रहा है कैसा रंजक है, ठीक है, डाई है लेकिन है किस प्रकार का, तो ये आपका हो जाएगा कलर वाइंडिंग, ठीक है। कैसा हो जाएगा आपका, रंग बंधक डाई, ठीक है। ये कलर को वाइंड करके रखने वाला एक तरह का क्या है आपका, डाई है या रंजक है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एलिजारिन, ठीक। दूसरा आपसे पूछ रहा है कि कांगो रेड क्या है, तो ये भी क्या होता है, एक प्रकार का डाई होता है, ठीक है। क्या होता है, डाई या रंजक, ठीक है। कांगो रेड है किस तरह का, तो इसे हम कहते हैं एजो रंजक। क्या कहते हैं, एजो डाई के नाम से जानते हैं हम किसको, कांगो रेड को, ठीक है, कांगो रेड, ठीक, एजो रंजक। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन कह रहा है क्षारीय रंजक का उदाहरण लिखिए। एक आपको बेसिक डाई बताना है, ठीक है, कौन सा बेसिक डाई का एग्जाम्पल देना है। तो बेसिक डाई का एग्जाम्पल आपका क्या हो जाएगा, मैलेकाइट, ठीक है, क्या हो जाएगा, मैलेकाइट आपका एक तरह का क्षारीय रंजक है, ठीक है। कैसा है, क्षारीय रंजक, क्या, मैलेकाइट, ठीक है, याद रखना है। एट्टी पूछ रहा है पैरा फेरोसिन का सूत्र लिखिए, ठीक है। तो फेरोसिन का सूत्र आपका क्या हो जाएगा, एफ ई एफ ई और आपका हो जाएगा C two, C five, sorry F E और आपका सी फाइव और एच फाइव का होल ट्वाइस, ठीक है। तो ये होता है आपका फेरोसिन, ठीक, जिसमें आपका एफ ई के दोनों तरफ आपके क्या लगे रहते हैं, इस तरह से, इस तरह से जो है आपके, ठीक है, ये पांच कार्बन वाला आपका एक व्यंजन, एक रिंग लगा रहता है, ठीक है, जिसको कहते हैं फेरोसिन का सूत्र एफ ई, ठीक है, सी फाइव एच फाइव का होल ट्वाइस, ठीक है, सी फाइव एच फाइव, ठीक है, ये आपकी पांच कार्बन वाली एक श्रृंखला रहेगी, ठीक है, C five H five. Eighty one कह रहा है जीस लवण किस धातु का कार्बोधात्विक है। जीस लवण आपका कौन सी धातु का कार्बोधात्विक लवण है, ये आपने बताना है, ठीक है। तो ये आपका होता है प्लेटिनम धातु का, ठीक है, कौन सी धातु का, पीटी, यानी कि प्लेटिनम धातु का जो लवण होता है वो कैसा होता है, कार्बधात्विक लवण होता है, ठीक है, जीस, ठीक। इसकी अगर हम बात करें जीस लवण की, तो ये आपका कुछ इस तरह से रहता है, पीटी, इसमें आपके तीन क्लोरीन लगे रहते हैं, ठीक है, कितने, तीन क्लोरीन और एक आपका एथीन ग्रुप लगा रहता है, ठीक है, C H two C H two. तो ये आपका होता है जीस लवण। क्या होता है आपका? जीस लवण, ठीक है। तो ये किसका होता है आपका? प्लेटिनम का, ठीक। 82 कह रहा है कौन सा आयरन की स्थायी कार्बोनिल नहीं है, इनमें से कौन सी संरचना ऐसी है जो कार्बोनिल की स्थायी संरचना नहीं है, ये आपने बताना है, ठीक है। आयरन की स्थायी कार्बोनिल नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा F E C O four. क्या हो जाएगा आपका? F E C O four, ठीक है। ये कैसा होता है आपका? स्थायी जो है नहीं होता है, ठीक है, एफ ई सी ओ फोर, ठीक। 83 कह रहा है क्या वी और सी ओ का होल सिक्स अनुचुंबकीय है, कैसा है आपका? बी और सी ओ का होल सिक्स कैसा है आपका? अनुचुंबकीय है। तो आप जब इसके इलेक्ट्रॉन फिल करोगे, ठीक है, ऑर्बिटल्स में, तो अगर आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल जाए, ठीक है, कोई भी आपको अगर अनपेयर्ड या अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिल जाए, ठीक है, कैसा इलेक्ट्रॉन आपका? अयुग्मित, अयुग्मित, ठीक, जब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो वहां पर आपका क्या होगा? अनुचुंबकीय होगा। कैसा होगा? अनुचुंबकीय होगा, ठीक है। जब सभी इलेक्ट्रॉन आपके कैसे हों? पेयर्ड में हो, ठीक है, कैसे हो आपके इलेक्ट्रॉन? पेयर्ड में हो, ठीक है, या युग्मित हो, सभी इलेक्ट्रॉन आपके कैसे हो? युग्मित हो, तो वहां पर कैसा होता है आपका? प्रतिचुंबकीय। कैसा होता है आपका? प्रतिचुंबकीय, ठीक है, या डायामैग्नेटिक। तो ये कैसा होगा आपका? ये आपका अनुचुंबकीय होगा, ठीक है, कैसा होगा? अनुचुंबकीय होगा। यहाँ पर जो आपका सीओ है, ठीक है, इसकी कोई भी ऑक्सीडेशन, इसकी ऑक्सीडेशन नंबर जीरो रहेगी। तो आप वेनेडियम का जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरोगे, ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे, जिसके कारण ये कैसा हो जाएगा आपका? अयुग्मित हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा आपका? ये आपका अनुचुंबकीय हो जाएगा, ठीक है, बी सी ओ का होल सिक्स, ठीक है, जहाँ सी ओ आपका उसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना रहता है? जीरो रहता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 84 की अगर हम बात करें, कह रहा है टेट्रामेथिल टिन की संरचना बताइए, ठीक है। टेट्रामेथिल यानी कि सी एच थ्री आपके कितने लगे रहेंगे? चार लगे रहेंगे, ठीक है। और इधर होगा क्या आपका? टेट्रामेथिल टिन, इसमें क्या लगा रहा होगा आपका? एस एन, ठीक है, टेट्रामेथिल टिन। तो इसकी आपको संरचना बतानी है, कैसी हो जाएगी भी? एस एन से आपके कितने लगे हैं? आपके चार जो है सी एच थ्री ग्रुप लगे हैं, ठीक है। जब चार सी एच थ्री ग्रुप लगे रहते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं? चतुष्फलकीय। क्या कहते हैं? चतुष्फलकीय या टेट्राहेड्रल, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा आपका? टेट्राहेड्रल या चतुष्फलकीय, ठीक है। किसकी संरचना है? टेट्रामेथिल टिन की संरचना हो जाएगी आपकी चतुष्फलकीय, ठीक है। और इसमें अगर आपसे संकरण पूछ लिया जाए तो क्या हो जाएगा आपका एस पी थ्री संकरण, ठीक है, यानी कि एक एस ऑर्बिटल होगा और तीन पी ऑर्बिटल होंगे जो कि इसके बॉन्ड बनाने में भाग ले रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है टेट्रामेथिल टिन में किस प्रकार का संकरण होता है, ठीक है। तो ये संकरण आपका किस तरह का होगा, तो ये हो जाएगा आपका एस पी थ्री, ठीक है, जिसमें आपका एक और एस ऑर्बिटल होगा और पी ऑर्बिटल कितने होंगे आपके तीन, ठीक है, इस तरह से। तो ये बॉन्ड बनाने में भाग ले रहे होंगे, तो हम कह देंगे इसकी आकर, अ, अ, क्या नाम संकरण क्या हो जाएगा, एस पी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो संकरण क्या हो जाएगा इसका, एस पी थ्री हो जाएगा, ठीक है, किसका, टेट्रामेथिल टिन का, ठीक है, जो कि आपका वो सामने बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर 86, 86 कह रहा है एन आई सी ओ का होल फोर, ठीक है, एन आई सी ओ का होल फोर यानी कि टेट्रा कार्बोनिल निकल की संरचना बताइए, इसकी संरचना आपको बतानी किस तरह की होगी, ठीक है। तो इसकी भी संरचना आपकी कैसी हो जाएगी, एन आई से आपके चार जो है सी ओ लगे हुए हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये भी कैसा हो जाएगा आपका टेट्राहेड्रल या चतुष्फलकीय, कैसा हो जाएगा आपका चतुष्फलकीय, ठीक है, टेट्राहेड्रल संकरण यहाँ पर भी आपका एस पी थ्री ही रहेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि इसका जो एन आई सी ओ का होल फोर है, संरचना कैसी होगी, चतुष्फलकीय होगी, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। नियॉन से चार आपके सी ओ लगे रहेंगे, ठीक है, नियॉन से चार आपके सी ओ जो है इस तरह से लगे रहेंगे, तो कहते हैं टेट्राहेड्रल। 87 का है मर-, मर्क्यूरोक्रोम क्या है, जो आपका मर्क्यूरोक्रोम है ये आपका क्या है, ये आपने बताना है। तो इसका नाम थोड़ा आपको याद रखना है, टू कामा सेवन डाई ब्रोमो, यानी कि दो और सात पोजीशन पर आपका क्या लगा होगा, दो ब्रोमीन लगे होंगे, और कह रहा है डाई हाइड्रोक्सी, और इसमें दो आपके ओ एच ग्रुप लगे होंगे, फिर क्या हो जाएगा मर्क्यूरोफ्लोरीन, ठीक है, क्या हो जाएगा two comma seven dibromo, two comma seven dibromo di hydroxy, ठीक है, और आपका क्या हो जाएगा मर्क्यूरोफ्लोरीन, जो कि आपका क्या है मर्क्यूरोक्रोम है, ठीक है, क्या है आपका मर्क्यूरोक्रोम है, ठीक है, ये एक उच्च अणुभार वाला आपका यौगिक है, ठीक है। नेक्स्ट 88 कह रहा है वाष्प अवस्था में ट्राईमेथिल एल्यूमिनियम क्या है, ठीक है, वाष्प अवस्था में आपका ट्राईमेथिल एल्यूमिनियम क्या है ये आपने बताना है। तो इसे कहते हैं डाइमरिक, क्या होते हैं डाइमरिक, ठीक है, यानी कि जब दो अणु आपस में मिलकर किसी एक अणु का निर्माण करते हैं तो उसे हम कहते हैं डाइमरिक, ठीक है। ए एल और सी एच थ्री का होल थ्राइस, ठीक है, क्या है A L C H three का होल थ्राइस, ट्राईमेथिल एल्यूमिनियम, ठीक है, ये हो गया आपका ट्राईमेथिल एल्यूमिनियम। ये वाष्प अवस्था में क्या है आपका डाइमरिक, ठीक है, यानी कि ये आपस में मिलकर दो अणु का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम दो से गुणा कर देंगे तो ये दो आपस में ए एल और ए एल, सॉरी, और इनसे आपके जो है तीन तीन आपके सी एच थ्री लगे रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या हो जाते हैं, डाइमरिक। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है फास्फॉर्म क्या है, ठीक है। तो फास्फॉर्म आपका क्या है ये आपने बताना है, ठीक है। तो फास्फॉर्म का आपका सूत्र याद रखना है। इसमें हम पढ़ते हैं पी थ्री और एन थ्री और ब्रैकेट में आपका क्या रहता है एन एच थ्री, इसे हम कहते हैं फास्फॉर्म। क्या कहते हैं, फास्फॉर्म, ठीक है। तो आपका पी थ्री एन थ्री और ब्रैकेट में एन एच थ्री, ये किसका सूत्र है, फास्फॉर्म का सूत्र है, जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। पी थ्री एन थ्री और ब्रैकेट में N H three. Question number ninety, ठीक है, जो कि कह रहा है फास्फीन का सूत्र क्या है, ठीक है। फास्फीन का सूत्र सभी जानते हैं, क्या कहते हैं इसको, पी एच थ्री के नाम से जानते हैं फास्फीन, ठीक है। पी एच थ्री यानी कि फास्फोरस से आपके तीन हाइड्रोजन जो है लगे रहते हैं और एक लोन पेयर जो है फास्फोरस पे प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो ये किसका सूत्र हो जाएगा आपका, फास्फीन का, जिसे हम पी एच थ्री के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये यूनिट आपका जो है एट यूनिट था, इसमें हमने 77 से 90 तक, ठीक है, सभी क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया, जो कि आपके एक, एक लाइन में उत्तर देने वाले प्रश्न है, ठीक है। इनका उत्तर आपको एक ही लाइन में देना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आए होंगे, इनको दोबारा देख लेना है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्टली आपसे एग्जाम में जो आपके वन डे एग्जाम होते हैं जिनमें आपका बायोलॉजी का chemistry का पोर्शन आता है, उनमें भी इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। ये संकरण है और संरचनाएं हैं, ये मोस्टली पूछ ली जाती है, ठीक है। चुंबकीय है, अनचुंबकीय पदार्थ होगा, तो इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, याद कर लेना, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.